पुर्धानमंत्री नरेंद्र मोदी आज एक बार फिर करेंगे मन की बात मौजुदा हालात पर करेंगे चर्चा लॉगडाउन पर मांग सकते हैं जनता का सहयोग कारेकरम के लिए पीएम को मिले लोगों से कई तरह के विवारिक सुझाओ देश भर में कोरोना पोजिटिव मामलों की कुल संख्या पहुची 25,000 के करीब 18,953 सक्रिये मामले 5,210 लोग हो चुके हैं ठीक मरिजों को अस्पताल से दी गई छुट्टी करीब 800 लोगों की अब तक जा चुकी है जान लोगडाउन के बीच दिली सरकार ने राजधानी में केंद्रे इग्रिह मंत्राले के नए आदेश को लागू करने का लिया फैसला आज से गली महले और आवासी कलोनियों में बनी दुकानों के साथ ही जगह जगह बनी एकल दुकानों का खुलेगा ताला कंटेंटमेंट जोन में कोई छूट नहीं उत्तर परदेश के बारा नसी में पुलिस पर कोरोना वाइरस का टैक एक ही चुकी के साथ पुलिस कर्मी पॉजिटिव सातों में पाए गए थे शुरुवाती लक्षन गेस्ट हाउस में किया गया था क्वारंटीन दिल्ली में बढ़ते कोरोना संक्रिम्टों के मामलों के बीच ओखला के सबजी और फलों के थोक बाजार में लोगों की भारी भीड जमा साथी लॉगडाउन और सामाजिक दूरी के नियमों का भी हुआ उलंगन महराष्ट सरकार ने राजस्थान सरकार से की कोटा में फसे राजी के 1800-2000 चात्रों के सुरक्षित घरवापसी की अपील घरवापसी पर होगी सभी लोगों की जाच 14 दिन के लिए किया जाएगा क्वारंटीन कोरोना वारस के कारण लागू लॉकडाउन के चलते विदेश में फसे भारतिये जल्द लोटेंगे सुदेश केंदर सरकार ने की तैयारी विशेश उडानों से होगी भारतिये नागरिकों की सुदेश वापसी कोरोना संकट के बीच उद्धव सरकार का बड़ा फैसला अब महराष्ट में मुफ्त होगा टेस्ट का इलाज कैबिनेट मंत्री अमित देश मुख ने दी जानकारी कहा सरकारी मेडिकल कॉलेजों, डेंटल कॉलेजों और इन से जुड़े अस्पतालों में मुफ्त किया जाएगा जाँच और इलाज महराष्ट में अब तक 7,628 लोग हो चुके हैं संकरमित गरबर रैपिट जाँच किट पर केंदर सरकार ने दिखाया सक्त रुख इसे सुबह बारिश ने दिलाई राहत आज अधिकतम तापमान 37,922 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना दुनिया भर में तबाही मचा रहा है कोरोना वाइरस का संकरमन वाइरस से अब तक 1,97,000 से ज़्यादा लोगों की जाने जा चुकी हैं और 28,30,000 से ज़्यादा लोग हो चुके हैं संकरमित जब ही 8,00,000 लोग हो चुके हैं ठीक अमिर्का में जम कर हाहा कार मचा रहा है कोरोना 24 घंटे में 2494 लोगों ने गवाई जान स्पेन, इटली और फ्रांस में भी 20,000 से ज़्यादा हुआ जान गवाने वालों का आंकड़ा फ्रांस में पिछले 24 घंटे में 379 लोगों की मौत बिटेन में मौतों की संख्या पहुँची 20,000 के पार करोना की वज़ा से यूके में 813 और लोगों ने गवाई जान करोना वाईरस के प्रसार के मद्दे नजर नेपाल में घरेलू और अंतरराष्ट्री उड़ानों पर बढ़ाया गया परतिबंध अब 15 माई तक नहीं होगा उड़ानों का संचालन नेपाल के प्रधान मंतरी कारियाले के सचीव नारायन विदारी ने दी जानकारी 27 अपरैल के बाद आ सकता है एक और रहत पैकेज कल पीएम मोदी की देश के अलग-अलग राजियों के मुखे मंतरियों के साथ मुलाकात के बाद हो सकता है आर्थिक रहत पैकेज का एलान दुनिया में कुरोना चीन रहा करोडों लोगों का रोजगार भारत में 14 करोड ने गवाया काम सिंटर फॉर मोनिटरिंग इंडियन एकोनॉमी ने किया दावा अपरैल के तीसरे हफते में देश में बिरुजगारी इदर 26.2 परतिशत महुची जो मार्च में थी 8.4 परतिशत अटो कंपनियों पर भी पड़ा कोरोना का बुरा असर अपरैल में अब तक नहीं बिकी एक भी कार अटो कंपनियों के लिए अशुब रहा महीना देश में 25 मार्च से देश ब्यापी लॉगडाउन है जारी कुरोना संकर्मन और लॉगडाउन ने पॉल्ट्री उद्यों की तोड़ी कमर देश में एक लाख बीस जार करोड के पॉल्ट्री वेवसाई से जुड़े करीब 10 करोड लोगों की पुंजी हुई खत्म कर्ज में दवे किसान और कारोबारी लॉगडाउन से पॉल्ट्री वेवसाई को 20,000 करोड से ज्यादा का हुआ नुकसान और ओनलाइन दान 180 फीसदी बढ़ा लोगडाउन में बिजली, पानी, क्रेडिट कार्ड और फोन जैसी सुबिधाओं के बिलों का ओनलाइन भुकतान 73 फीसदी बढ़ा फैनेंशल कंपनी रेजर पे की रिपोर्ट में लॉगडाउन से पहले और बाद के नतीजों का किया गया विशलेशन